नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को हाई कोर्ट से झटका, याचिका खारिज। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। पहले सुप्रीम कोर्ट और अब Jharkhand हाई कोर्ट से उन्हें झटका मिला है। ईडी के समन के खिलाफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका को Jharkhand हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। बता दें, आज हुई सुनवाई के दौरान ईडी ने कहा है कि सीएम ने समन का पहले ही उल्लंघन किया है, वह किसी भी समन पर उपस्थिति नहीं हुए हैं। ऐसे अब समन को चुनौती देने का कोई औचित्य नहीं है, इसलिए उन्हें राहत नहीं दी जा सकती। सीएम की ओर से अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने अदालत को बताया कि सीएम के खिलाफ किसी तरह का कोई मामला दर्ज नहीं है, ऐसे में ईडी का समन उचित नहीं है। इस पर ईडी ने कहा कि प्रार्थी ने जिस पीएमएलए एक्ट की धारा 50 और 60 को चुनौती दी है, उसे सुप्रीम कोर्ट ने विजय मदन लाल चौधरी के केस में डिसाइड कर चुका है। इसके तहत एजेंसी को समन और बयान लेने का अधिकार है। Jharkhand के 9 लाख गरीबों को 9 महीना से नहीं मिली चीनी। Jharkhand के आठ लाख पंचानवे हजार गरीबों की थाली से मिठास गायब है, उन्हें छह माह से चीनी नहीं मिल पाई है। दुर्गा पूजा में उन्हें चीनी मिलने की उम्मीद नहीं है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े अंत्योदय परिवारों को प्रति परिवार एक किलोग्राम चीनी अनुदानित दर पर उपलब्ध कराई जाती है। वर्तमान में इस योजना का संचालन रिवॉल्विंग फंड से किया जा रहा है। Jharkhand राज्य खाद्य एवं असैनिक आपूर्ति निगम लिमिटेड की ओर से अप्रैल 2023 से चीनी खरीद के लिए निविदा निकाली गई थी। इसके लिए कंपनी का चयन भी कर लिया गया था। इसी बीच चीनी का बाजार मूल्य बढ़ गया। इसके बाद सप्लायर कंपनी ने जेएसएफसी के साथ एग्रीमेंट ही नहीं किया। इसके बाद विभाग की ओर से संबंधित कंपनी को ब्लैक लिस्ट करते अग्रिम राशि को जब्त कर लिया गया है। पीएम मोदी की उज्ज्वला योजना में लोगों की दिलचस्पी घटी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की महत्वाकांक्षी उज्ज्वला योजना के प्रति अब लोगों का रुझान घट रहा है। इस योजना के तहत ग्रामीण व गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को निःशुल्क एलपीजी सिलेंडर दिया जाता है। वर्तमान में योजना का दूसरा फेज चल रहा है, जिसमें लाभुकों को पहली बार चूल्हा और निःशुल्क सिलेंडर दिया जा रहा है। इसके बावजूद भी लोग इस योजना का लाभ नहीं ले रहे। योजना दो के शुरू हुए लगभग दो साल पूरे होने को हैं, तब भी जिले में अब तक सिर्फ बाईस हज़ार दो सौ चौवालीस कनेक्शन ही बांटे गए, जबकि जिले में योजना के पहले फेज में दो लाख चौंतीस हजार कनेक्शन बांटे गए थे।
पुलिस और नक्सलियों के बीच भीषण मुठभेड़। पश्चिमी सिंहभूम जिले के नक्सल प्रभावित गोइलकेरा थाना क्षेत्र में शुक्रवार सुबह पुलिस और नक्सलियों के बीच भीषण मुठभेड़ हो गई है। दोनों तरफ से कई राउंड गोली चलने की सूचना है। हालांकि इस घटना में पुलिस को अच्छी सफलता मिली है। कई नक्सलियों के घायल होने की बात कही जा रही है। इस घटना की अभी तक आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार नक्सलियों के खिलाफ पुलिस की चल रही आर पार की लड़ाई में शुक्रवार सुबह गोइलकेरा थाना क्षेत्र में पुलिस की नक्सलियों के साथ भीषण मुठभेड़ हो गई। दोनों तरफ से घंटों चली मुठभेड़ में पुलिस को सफलता मिली है। हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। Ranchi में सड़क निर्माण के लिए नहीं मिल रही जमीन। राजधानी में सड़क निर्माण के लिए जमीन नहीं मिल पा रही है। इससे सड़क योजनाओं का काम प्रभावित है। जितनी जमीन की उपलब्धता है उसी पर काम हो रहा है। वहीं जहां जमीन नहीं मिली है वहां काम ठप है। तीन साल पहले की योजना की भी स्थिति यही है। हालांकि योजनाओं में भू अर्जन के लिए पथ निर्माण विभाग ने राशि Ranchi जिला भेज दी है, लेकिन रैयतों को भुगतान नहीं हो रहा। भुगतान नहीं होने के कारण रैयत भी जमीन पर काम करने नहीं देना चाह रहे। राजधानी की सबसे बड़ी परियोजना में सीमर टोली फ्लाईओवर का काम चल रहा है। इसके लिए मुआवजा राशि का आकलन कर लिया गया है, लेकिन रैयतों को राशि नहीं मिली है। इस कारण सीरम टोली के आगे सर्विस लेन और निवारणपुर में पिलर के काम में अड़चने आ रही है। स्नातक के छात्रों को चौथे सेमेस्टर के बाद इंटर्नशिप अनिवार्य। स्नातक के विद्यार्थियों के लिए अब इंटर्नशिप व रिसर्च इंटर्नशिप आवश्यक किया गया है। विद्यार्थियों के लिए 60 से 120 घंटे का इंटर्नशिप आवश्यक किया गया है। यह इंटर्नशिप चौथे सेमेस्टर के बाद करनी होगी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने गाइडलाइन के लिए ड्राफ्ट तैयार किया है। साथ ही शिक्षाविद, विश्वविद्यालय व आम लोगों से इसमें किसी प्रकार के और संशोधन या दिए गए दिशा निर्देश पर 12 नवंबर तक सुझाव मांगे हैं। यूजीसी के सचिव प्रोफेसर मनीष जोशी के अनुसार छात्रों को स्थानीय उद्योग, व्यवसायों, आर्टिस्ट, शिल्पकारों आदि के साथ इंटर्नशिप के अवसर प्रदान करना है। बता दें, यह रोजगार में भी सहायक होगा। इसे देखते हुए इंटर्नशिप ड्राफ्ट तैयार किया गया है। पूर्व विधायक उदय शंकर सिंह सड़क हादसे में घायल। सारठ के पूर्व विधायक उदय शंकर सिंह की कार गुरुवार की रात दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस हादसे में वे घायल हो गए हैं। उन्हें हेल्थ वर्ल्ड दुर्गापुर में आईसीयू में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि सारठ से देर रात देवघर के मधुपुर लौटते क्रम में यह हादसा हुआ। जानकारी के अनुसार उनके साथ पूर्व विधायक चुन्ना सिंह भी थे। वहीं उन्हें इस हादसे में मामूली चोट आई है। डॉक्टरों के मुताबिक वे खतरे से बाहर हैं। दुर्गापुर में उनका इलाज चल रहा है।
गढ़वा में पेट्रोल में मिलावट का आरोप। टाउनशिप भवनाथपुर मार्ग स्थित रेलवे साइडिंग स्थित इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंप पर पेट्रोल में मिलावट का आरोप लगाते उपभोक्ताओं ने दो घंटे तक हंगामा किया। हंगामा के दौरान उपभोक्ताओं ने अपना गुस्सा नोजल मैन पर निकाला। इसके बाद हंगामा कर रहे करीब एक दर्जन लोगों को पैसे वापस कर दिए गए। मिली जानकारी के अनुसार बुधवार को रेलवे साइडिंग स्थित इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंप पर पेट्रोल लेने पहुँचे लाभुकों को पेट्रोल में डीजल मिला हुआ दिखा। पेट्रोल पंप से 15 से 20 लोगों ने पेट्रोल लिया। इसके बाद पेट्रोल पंप से बमुश्किल 100 से 150 मीटर दूर जाते ही इन सब की गाड़ियाँ बंद होने लगी। तब उपभोक्ताओं को लगा कि पेट्रोल में कुछ मिलावट है। इसके बाद सभी लोग पेट्रोल पंप पहुंचकर हंगामा करने लगे तथा पैसा वापस करने की मांग की है। चतरा में तीन ट्रक जब्त, पाँच गिरफ्तार। वन विभाग ने जाँच अभियान चलाकर बुधवार की रात चतरा डोभी मुख्य मार्ग स्थित चेकनाका नंबर दो से अवैध कोयला लदा तीन ट्रकों को जब्त किया है। साथ ही कोयले का अवैध कारोबार करने के आरोप में पाँच लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है। इनमें सदर थाना क्षेत्र के गोढ़ाई गाँव निवासी गौतम कुमार पांडे, हजारीबाग बड़का गाँव के सिंदरी गाँव निवासी सत्यराज, गया के पचांगपुर गाँव के जितेंद्र पासवान, शेर घाटी के हेमजापुर निवासी इमरान आलम और धनबाद के झरिया थाना क्षेत्र के चौथाई निवासी सलीम शामिल हैं। जाँच अभियान का नेतृत्व प्रशिक्षु डीएफओ श्री बाघ पवन शालीग्राम ने किया है। उन्होंने बताया है कि चेकनाका नंबर दो के पास जाँच अभियान चलाया गया। गुमला के परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम में नहीं होगा रावण दहन। गुमला शहर के परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम में इस वर्ष रावण दहन नहीं होगा। गुमला डीसी कर्ण सत्यार्थी ने स्टेडियम में रावण दहन कराने से इनकार कर दिया है, लेकिन डीसी ने गुमला शहर के करमटोली मैदान, जसपुर रोड स्थित कृषि बाजार समिति मैदान, बाजरा टांड हवाई अड्डा या कोई दूसरे स्थान पर रावण दहन कराने की अनुमति दी है। डीसी ने कहा है कि स्टेडियम खिलाड़ियों के लिए है, यह खेल कर बच्चे गुमला का नाम खेल क्षेत्र में रोशन कर रहे हैं। इसके अलावा गुमला के निवर्तमान उपायुक्त सुशांत गौरव ने बैठक कर प्रोसीडिंग में लाया है कि स्टेडियम में खेल को छोड़कर किसी प्रकार का कार्यक्रम नहीं होगा। इसके लिए प्रोसीडिंग का हवाला देते हुए गुमला डीसी श्री सत्यार्थी ने स्टेडियम में रावण दहन कराने से इनकार कर दिया है। मुख्यमंत्री ने Jharkhand महिला एशियाई हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी के मैस्कॉट जूही और ट्रॉफी का किया अनावरण। मरांगोम के जयपाल सिंह मुंडा एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में आयोजित Jharkhand महिला एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी का शुक्रवार को ट्रॉफी का अनावरण और मैस्कॉट लॉन्च किया गया। मैस्कॉट का नाम जूही रखा गया है, जो हाथी है। कार्यक्रम में मुख्य रूप से Cm Hemant Soren, एफआईएच अध्यक्ष दातो तैयब इकराम, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष Padmashri doctor Dilip Tirkey, hockey India के महासचिव भोलानाथ सिंह, हॉकी इंडिया के कोषाध्यक्ष शेखर मनोहरन, हॉकी के पदाधिकारी और खिलाड़ी मौजूद रहे। मालूम हो कि इस प्रतियोगिता में एशिया की टॉप छह टीमें मेजबान भारत के साथ जापान, चीन, कोरिया, मलेशिया और थाईलैंड भाग ले रही है। देवघर पटना ईएमयू को निशिकांत दुबे ने दिखाई हरी झंडी। शुक्रवार को देवघर पटना ईएमयू ट्रेन को गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे, देवघर विधायक नारायण दास, डीआरएम चेतनानंद सिंह समेत अन्य ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इससे पहले बक्सर में हुए रेल हादसे को लेकर दो मिनट का मौन रखकर श्रद्धांजलि भी दी गई। उसके बाद सुबह छह बजकर पचास मिनट पर सादे समारोह में ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। बता दें कि पहले यह ट्रेन झाझा से पटना चलती थी, लेकिन सरकारी कर्मचारियों के साथ साथ स्थानीय लोगों की मांग पर ट्रेन का विस्तारीकरण देवघर स्टेशन से किया गया। तेरह अक्टूबर को ही शाम में अठारह बजकर बीस मिनट पर देवघर स्टेशन से देवघर झाझा ईएमयू ट्रेन की भी शुरुआत होगी। धन्यवाद।